Welcome to ssc preparation. अगर आप टेंथ, ट्वेल्थ और ग्रेजुएट हैं तो आप भी इन गवर्नमेंट सेक्टर में निकलने वाली वैकेंसीज़ के लिए अप्लाई कर सकते हैं। आप लोग accountant, junior office assistant, steno typist और peon की वैकेंसी के लिए अप्लाई कर सकते हैं। Atal medical and research university Himachal Pradesh में ये सारी वैकेंसीज भरी जाने वाली हैं।
Atal medical and research university Himachal Pradesh Mandi में ये वैकेंसीज भरी जाने वाली हैं। अप्लाई करने के लिए लास्ट डेट रहने वाली है 20 मई 2022। तो सबसे पहले देखते हैं कि असिस्टेंट अकाउंटेंट की दो वैकेंसीज रहने वाली हैं और 18 से लेकर 45 वर्ष की एज लिमिट के सभी कैंडिडेट्स इन वैकेंसी के लिए अप्लाई कर सकते हैं। आप लोग क्वालिफिकेशन चेक कर सकते हैं। असिस्टेंट अकाउंटेंट के लिए बीकॉम क्वालिफिकेशन रखी गई है। आगे आप लोग देख सकते हैं steno typist की वैकेंसी है। steno typist के लिए टेन प्लस टू क्वालिफिकेशन मांगी गई है और साथ में आप लोगों की शॉर्ट हैंड और टाइपराइटिंग जो है वो भी आपको आनी चाहिए। कंप्यूटर का भी आपको अच्छा नॉलेज होना चाहिए। आप लोग देख सकते हैं तीन वैकेंसीज थी और क्वालिफिकेशन चेक कर सकते हैं आप लोग steno typist के लिए। टाइपिंग स्पीड हिंदी और इंग्लिश की आप लोग देख सकते हैं। इसके बाद जूनियर ऑफिस असिस्टेंट की वैकेंसीज रहने वाली हैं। टोटल नाइन वैकेंसीज हैं जूनियर ऑफिस असिस्टेंट की। प्लस टू यहाँ पर मांगी गई है और साथ में आप लोगों से कंप्यूटर का जो है वो डिप्लोमा मांगा गया है। तो जूनियर ऑफिस असिस्टेंट की वैकेंसीज हैं। peon की तीन वैकेंसीज रहने वाली हैं और आपको peon की वैकेंसी के ऊपर काम करने के लिए छः हज़ार दो सौ रुपये जो है वो मंथली सैलरी दी जाएगी। अब मैं आप लोगों को बता दूं जो ये peon की वैकेंसी है ये ग्रुप डी की वैकेंसी है और जो हमने ऊपर देखी जूनियर ऑफिस असिस्टेंट की वैकेंसी, साथ में steno typist की वैकेंसी और साथ में आप लोगों ने असिस्टेंट अकाउंटेंट की वैकेंसी, ये ग्रुप सी की वैकेंसी रहने वाली है। तो जो ये peon की वैकेंसी है जो कि ग्रुप डी की वैकेंसी है, इसके लिए किसी तरह का कोई रिटन एग्जामिनेशन नहीं है और आपकी Joait, steno typist और अकाउंटेंट की वैकेंसी के लिए रिटन एग्जामिनेशन है। एज लिमिट 18 से लेकर 45 वर्ष के बीच में रखी गई है। अगर आप ग्रुप सी यानी आप लोग Joait, accountant या steno typist के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो आप लोगों की जो है वो बारह सौ रुपये फ़ीस लगेगी जनरल कैंडिडेट्स के लिए। और अगर जनरल कैंडिडेट ग्रुप डी यानी peon की वैकेंसी के लिए अप्लाई कर रहा है तो उसकी भी बारह सौ रुपये फ़ीस लगेगी। S C, S T, O B C group C के लिए छः सौ रुपये लगेगी और अगर एस सी, एस टी का कैंडिडेट ग्रुप डी यानी peon की वैकेंसी के लिए अप्लाई कर रहा है तो उसको भी छः सौ रुपये की फ़ीस लगेगी। आपको इन वैकेंसी के लिए ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं। ऑनलाइन अप्लाई करने के लिए यहाँ पर ये जो ब्लू कलर में लिंक दिया गया है, इस लिंक के ऊपर क्लिक करके आप लोग ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। तो notification का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, notification को डाउनलोड कर लें और जब आप notification को ओपन करेंगे तो इस लिंक को ओपन करके आप लोग इन वैकेंसी के लिए अप्लाई कर सकते हैं। वीडियो कैसे लगा कमेंट सेक्शन के माध्यम से जरूर बताएं। Please like, share, subscribe to our channel for more videos. Thanks for watching.